नमस्कार स्वागत है आपको आरभी एम न्यूज में और मैं हूँ आपके साथ नहा शर्मा आई ये रूख करते हैं खबरों की ओर इंडिया की बेस्ट नेट्वर्किंग मार्केटिंग कमपनी जिसमें वो सब कुछ प्रूफ हो चुका है जिसके दावे सभी ML कमपनिय करती नजर आती हैं लेकिन कुछ ही कमपनियों ने लोगों के सपनों को साकार किया है उसमें से एक नाम जो तेजी से ओबर कर सामने आ रहा है वो है Safe and Secure Online Marketing Private Limited जो पिछले 16 सालों से लोगों की लगातार जिंदगी बदलती आ रही है आईए देखते हैं RBM News इंडिया की खास पेशकश मुझे जॉब करते करते एक अपरजनिटी मिली जिसका नाम है Safe and Secure Online Marketing Private Limited और जब उस इंसान ने मुझे बताया मेरे उस इंसान का नाम है Mr. Fyar Chaudhary सर उन्होंने मुझे बताया कि आप जो भी जिंदगी में कुछ भी हासिल करना चाहते हैं तो हमारे पास वह अपरजनिटी ह है आप उससे हासिर बोले कि सर मताये उसके बारे में तो उन्होंने मुझे दिखाया और मैंने उसी दिन डिसीजन लेया यस दिल्ली में आया था फर्स टाइम में और तो जब मैंने इस अपरजनिटी को देखा मुझे लगा कि जो मुझे तलास थी आज वो मिल चुका है और मैंने सुरुवात किया सुरुवात किया बहुत लोगों ने बिरोद किया लेकिन मेरा मंजील एक ही था कि मैं एक ऐसा काम करूं जहां मेरे परिवार के साथ मेरा नाम जाने कि यह अन्मोल कुमार जा है और इस गाउं का है मुझे जाने लोग आउने वाले समय में मैं सारा साल पहले देखा था कि गरीब से गरीब आदमी करूरपती बन सकता है और उसके हर ड्रीम पूरे हो सकते हैं मैं चाहूंगा कोई भी आदमी आज जिस भी लेवल पर है अगर वो अपने ड्रीम को लिख ले और प्राप्त करना चाहे तो मैं बोलूंगा सेफ एंड सिक्य हैं लगे रहते हैं फिर बोलते हैं मुझे मौका नहीं मिला हार इंसाओं को मौका मिलता है लेकिनों मौके को पाचानता नहीं है जो पाचानता है वही आदमी भीर से लगना चाहे थैंक यू पीस अलवेस्ट थैंक बहुत अच्छा लग रहा है आज गारी लिए हैं पहले अलटो गारी थी चोटी लगती थी अब यह ले लिए तब कोई फिल नहीं है कि मेरे पास बड़ी गारी नहीं है है हस्बेन इसमें जूरे काम किये और उसके बाद यह यहां तक पहुंचे हैं जो मैं आज यह गारी लिए हूँ और मेरे इतने भी टीम है सब को मैं असिरवा फिल परे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि और अल्टो से और टी तक का जंप बहुत बड़ा जंप है और डेफिनिटली उनकी महनत है और हम भी महनत करेंगे हैं हम भी लेंगा और ऐसे बात यह हैं आण आम बियो प्राओड अफिम कि आज उनने भहत कुछ अचीव कर रह जब ये इस लाइन से चुड़े थे और मेहनत कर रहे तब क्या देर में किसी ने इनका विरोध किया विरोध ऐसा कोई पर्टिकुलर जादा नहीं था पर जब आप किसी चीज में जाते हो और बहुत ज्यादा नहीं चीज होती है तो करियर को स्विच्च करना बहुत बड़ी चीज होती है और डेफिनेटली एक गवर्मेंट जॉप से प्राइवेट जॉप में बेसिकली शिफ्ट करना बहुत ज्यादा बड़ी चीज थी बाट आज जब ये सब कुछ देख रहे तो वो स्विच्च अच्छा रहा वही फील हो रहा है और इस विच्च अच्छी अच्छी तरीके से जानेगा क्यों फील कर रहे हैं इस चीज में पापा की सोलनी महलत थी बाट आई थेंग बहुत बड़ा सपोर्ट रहा टीम का क्योंकि अकेला बंदा कुछ नहीं कर सकता जब तक आपके साथ पूरी टीम ना हो बहुत सारे लोग ना हो आपके बहुत कु कर सकते हो बाट टीम वर्क बहुत इंपोर्टेंट होता है तीम ने बहुत बड़ा रोल प्ले करा क्योंकि उनकी भी बहुत जादा महनत थी और आज जब यह सब कुछ वो देख रहे है तो उनको भी फील हो रहा होगा कि उनकी महनत रग लाई और डेफिनेटली अगर आगे ने लिया और दूसरा आज हमारे जो मेंटर हैं जिनको जिनके दिसा निर्देश में मैं इस बिजनेस तक यहां तक पहुंचा आज सर ने यह दूसरा सपना पूरा किया सेम ओडी कार सर ने भी लिया है और हमारे गुर्दे बताते हैं हमेशा की बड़े भाई की साधी हो होगी यही सेम मेरा टार्गेट लगा हुआ है और बहुत जल्द आपके सामने यही गाड़ी सेम सेम गाड़ी मेरी दी होगी और तीन ओडी एक ही कलर का एक ही मोडल का एक ही सब कुछ होगा हमारा भी तो यह ड्रिम मैंने देखा है सपना मैंने पूरा करना है और बॉल्ट अब बहुत जल्द उसको चेंज करके सेम इसी गाड़ी में हम आएंगे और ये सब कुछ सिस्टम हमारे महागुरूओं के आसिरवात की वज़े से मैं भी सिस्टम को जो जोइन करया किया था सर ने मुझे दिखाया था बड़े-बड़े सपने की तुम भी जिन्दकी में बहुत-बड़ा काम कर सकते हो तुमारी भी लाइप चेंज हो सकती है तुमारे पास भी गाड़ी होगी तो मैंने बोल्ड गाड़ी लिया साइकिल से इस विजनेस को स्टाट किया था सेफसोप को सुरुवात किया था मेरे पास में एक सकेंडन साइकिल थी लेकिन आज इस ओड़ी के सोरूम में आने के बाद पहली बार से ओड़ी के सोरूम में आया आज ओड़ी का सोरूम देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि यह गाड़ी आ चुकी है सब कुछ हो भारा, थेंक यू भेरी माच, विश्यू अल्दावेस, अंड गो डायमन। के लिए कभी नहीं आए, कभी नहीं।